मुख्यमंदेश शिर्वा सिंग चोहान के राज में वैवस्थाएं कैसे राम भरों से चल रही है इसका अंदाजा इस बास से ही लगाया जा सकता है कि मध्यप्रिदेश सरकार के पूर्व मंतरी रामद्याल अहिरवार के शव को ले जाने के लिए शव वाहन भी नहीं मिल सका पूर्व मंतरी के परीजनों को प्रसाश्य अर्नत की तरफ से शव वाहन भी उपलाब्द नहीं कराये गया। वो जागर हुआ है। भाजपके पधादीकारी और सरकार बेहद लापरवा है। दुक्की इस घड़ी में हमारे साथ नहीं है। पुर्विधाय के पुत्र लच्वी अहिरवार ने कहा कि हमें अपने पिता का शव लाने के लिए 200 रुपे में एंबुलेंस करना पड़ा। प्रसाशन की तरफ से कोई भी वेवस्ता नहीं की गई। मुखे में दी शिवरा सिंग चोहान भाजपा प्रदिश अध्यक शिवीडी शर्मा के साथ विवंगत नेता के यहां पहुचे और उन्हें एक सहज सरल और लोगप्री नेता बताया। और कहा उनका अंतिम संसकार राजकी सम्मान के साथ किया जा रहा है। पुर्वमंत्री के शॉप के लिए वाहां तक नहीं मिलने के सवाल पर शिवरा सिंग चुपचाप चलते बने। मधुप्रेश में भारती जन्ता पालिटी ने अपना समर्पित कारी करता और जन्ता ने अपने लिए खोया है। मैं और प्रदेशर देक्ष जी आज उनके चर्णों में स्रिद्धा के सुमन हर्पित करने आए है। उनका अन्तिम संस्कार राज की सम्मान के साथ होगा। और उनकी इसम्रिती में भी हम महराजपुर में अपने कारी करता साचियों से परिजनों से चर्चा करके। तो यह ऐसा काम करेंगे जो उनकी याद को अक्षोन बना के रखें। मैं उनके चर्णों में सुर्धा के सुमन अत्रिक करता हूं। करता हूं कि वो दिवंग यतात्मा को सांथी दे और उनके परिवार को उनके मित्र और अन्याईयों को कारी करता हूं। जहन दुद्ध सहन करने की शंता दे ओम सांथी। वहीं भाजवर प्रदेश अध्यक्षी वीडिश्वर्मा ने कहा कि रामद्याल अहिरवार भाजपा के एक ऐसे कारे करता थे जिन्हों ने इस छेत्र में पार्टी को खड़ा किया। उनका जाना केवल इस छेत्र के लिए नहीं प्रदेश के लिए अपूर निये च्छती है। जिन्हों ने इस छेत्र के अंदर भारती जन्ता पार्टी को खड़ा किया। और ये उनका जाना केवल इस छेत्र का नहीं पूरे मद्रदेश के एक अपूरणी च्छती है। आज उनका जाना और पूरी भारती जन्ता पार्टी सोका कुल है। आप बेख नहीं है। जखल्यूू। आप बेख नहीं है।